पूरी तालिबानियों ने पूरी तरह से कब्ज़ जमा लिया है जिसकी वज़ा से अफगानिस्तान में रहने वाले लोग वहां से निकलने की जद्धो जहत में लगे पड़े हैं और इसी कड़ी में विदेशों से आकर अफगानिस्तान में बसे लोग भी वहां से निकलने का प्रयास कर रहे हैं इसी बीच पुलंच्रे का रहने वाला एक भारतिय नाकरिक भी काबूल में फसा हुआ है यूवक ने वीडियो के ज़र ये भारत सरकार से गोहार लगाई है कि उसे भारत सरकार की तरफ से वहां से निकाला जाए जिसके बाद यूवक के परिश्रों ने प्रधान मंतरी नरेई नुमोदी से गोहार लगाई है कि किसी भी तरह यूवक की भारत में वापसी कराई जाए तो बता दें लगाता भारत सरकार भी प्रयास कर रही है कि किसी भी तरह फसे हुए भारतियों को जल से जल भारत वापस लाया जा सके और इसलिए हाला कि दो दिन पहले भी एर इंडिया का एक विमान भारतियों को लेकर आया था काबुल से और कल भी एक विमान भारतियों को रही है कि लोगों को बहां से निकाला जाये वहां से बुलाया जाये और ऐसे में अब बुलंड शहर का एक उवक भी सरकार से गोहार लगा रहा है हाला कि वीडियो बना कर यूवक ने गोहार लगाई है उसके परिजन भी सरकार से गोहार लगा रही है कि जल से जल उसे वहाँ से निकाला जा लगाता बता दें भी भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो भारत के काबूल में फसे हुए हैं इसके लिए सरकार भी प्रयास लगाता कर रही है ऐसे में परिजनों का जो परिजन यहां पर हैं और जिनके लोग काबूल में फसे हुए हैं उनका भी रो रो कर बुरा हाल है और लगातार वो भी सरकार से गोहार लगा रहे हैं कि कैसे करके उनके परिवार वालों को जल से जल वापस बुला लिया जाए तो बता दें काबुल में जब से तालिवानियों ने कबजा कर लिया है तब से अपरा तफरी जैसा माहौर बना हुआ है कई देश के नागरिक महां पर पिछले लंबे समय से फसे हुए है ऐसे में हर तेश की सरकार जो है वो तमाम कोशिश कर रही है प्रयास कर रही है अपने लोगों को वहां से निकालने के लिए चलिए जादर जानकारी के साथ बुलंशे है से माई समाजाता लोकेश कुमार जुट चुट चुके हैं जिस तरह से युवक सरकार से कोहा लगा रहा है वापस आने के लिए क्या अभी तक परिवार की किसी अधिकारी से बातचीत हुई है जी दिखें बिल्कुल मैं आपको बदा दू जिस तरह से युवक ने अभी वीडियो अपनी पूसल मेडिया पर वायरल करके जी और अपनी सुरक्षा को लेकर चिंता जाहिर की है जाहिर है कि जो परीजन है वो भी परेशान है जी और किसमें जो हालात हैं अफगानिस्तान के ये पूरी दुनिया देख रही है जी वहां फशे लोगों को जिस तरह से किन सरकार के द्वारा लाया जा रहा है ऐसे में जो परीवार है उसकी भी उमीद है कि जो उसका परीवार का जो फशा हुआ सदस्य है उसको भी वहां से जल से जल भारत सरकार लेकर आए जी लोकेश क्या परिज्णों की किसी प्रसाशन के अधिकारी से बातचीत हुई है या फिर कहीं और बातचीत हुई है क्योंकि देखे लगातार भारत सरकार भी कोशिश कर रही है जल से जल सभी जो फशे भारते उनको वापस लाय जाए तो क्या परीवार की तरफ से किसी अधिकारी से बातचीत की गई है जी देखे बिल्कुल यहां के अधिनिस्टेशन से भी लगातार परिवार कॉंटेक्स में है और जो शोचल मेडिया पर युवक के द्वारा जो वीडियो वाइरल किया गया है उस वीडियो को भी संग्यान में लेते हुए जल से जल उस भी बताया था कि उसका जो पासपोर्ट है उसकी कंपणी के मालक में जब लिया है और वो दे नहीं रहा है दे नहीं रहाये और परिवार वालों से भी लोकेश क्या को ई जानकारी है एक यह जो युवक है वहां पर फसा हुआ है वह तुन कहां-पर जॉब करता है लाकर लगातार मेडिया के कॉंटेक्ट करने पर भी ज्यादा जानकारी वो नहीं दे पाए है जी लोकेश क्या इस बारे में कोई जानकारी है कि यूवक पिछले कितने समय से वहां पर काम कर रहा है अभी लाल उसको छे महीने वहां पर हुए है हाला कि ज्यादा समय नहीं हुआ है जी छे महीने से वो लगातार वहां पर काम कर रहा है और जो चार बच्चे हैं वो भी लगातार अपने पिताजी को लेगा टेंशन में है यानि कि परिवार उसका यहां पर रहता है वो अकेला वहां पर काबूल में नौकरी कर रहा था जी बिलकुल अकेला वहां पर वो तो पुलन शहर का यूवक है जो पिछले 6 महीने से काबूल में एक फैक्टरी में काम कर रहा है हाला कि कमपनी की तरफ से पासपोर्ट भी इसका नहीं दिया जा रहा है लेकिन वो भी वीडियो के माध्यम से लगातार सरकार से गोहार लगा रहा है सरकार और प्रसाशन से लगातार परिवार भी गोहार लगा रहा है कि किसी भी तरह उसको वापस लाया जा सके क्योंकि तमाम भारतिया भी भी ऐसे हैं जो वहाँ पर पसे हुए हैं और जिने वापस लाने के लिए सरकार भी लगातार जद्द जहत कर रही है तो बता दें काबूल में पिछले काफी समय से लोग जो हैं भारतिय लोग फसे हुए हैं ऐसे में सरकार भी तमाम कोशिश कर रही है हर प्रयास कर रही है सरकार कि जल से जल वहां फसे भारतियों को वापस अपने देश लाये जा सके और ऐसे में अब बुलंड शेर के स्युवक का वीडियो इस समय सामने आ रहा है जो साफ तोर पर सरकार से गौहार लगाता हुए नसर आ रहा है क्योंकि युवक का ये भी कहना है कि वो जिस फैक्टरी में जिस कंपनी में काम करता है वो उसके मालिक ने पासपोर्ट भी जो है वीडियो के माध्यम से सरकार से गौहार लगाई है वीडियो बना कर सरकार से गौहार लगाते हुए युवक ने कहा है कि जल से जल से अपने देश वापस भेज दिया जाए खबर गाजिपूर से है जहां तालिबानियों की तरफ से अफगानिस्तान पर कबजे के बाद वहां के हालात काफी खराब कुछ चुके हैं तो ऐसे में अफगानिस्तान में बसे भारतियों को निकालने के लिए भारत सरकात पूरी तरह से प्रतिबद है गाजिपूर के कासीमाबाद तहसील के जयरामपूर निवासी गाउन निवासी कनईया श्रमा काबूल में फसे हुए हैं जानकारी होने पर कनईया के गाउं कासीमाबाद SGM भारत भारकव पहुँचे और SGM ने वार्टसप वीजियो के जरिये काबूल में फसे कनईया से बातचीत भी की और SGM ने बताया कि कनईया काबूल से पांच किलूमीचर की दूरी पर सुरक्षिज जगा पर हैं और उनका रजिस्ट्रेशन भी करा लिया गया है और आने वाले 25 अगस को कनईया भारत वापस आ सकते हैं तो बता दें गाजिपूर का भी एक यूवक है कनईया जो काबूल में काम करता है हाला कि SGM भी को भी जब जानकारी मिली कि एक यूवक काबूल में फसा हुआ है और वहाँ पर पर परिशन परिशान है तो SGM भी खुद मिलने गए SGM ने WhatsApp के जर्ये फोन पबाचीत भी की और ऐसे में बताया कि काबूल से 5 किलो मीटर दूरी पर सुरक्षित कनईया रह रहा है और उसका रेजिस्ट्रेशन भी करा लिया गया है और हो सकता है आने वाली 25 अगस को कनईया को वापस भारत लाया जाए का ऐसे में लगातार सरकार कोशिश कर रही है अपने लोगों को वापस लाने की तो ऐसे में कनईया भी एक उनी में से है जो काबूल में काम कर रहा है और वहां पर अफ़स गया है जब से तारिवानियों ने कबज़ा कर लिया है और हर कोई हर रहने वाला वहां पर अपने देश जाने की अब गोहार लगा रहा है सरकार से किसी भी तरह वहां से सकोशल निकल जाए और अपने देश वापस चला जाए इसलिए गाजीपूर का अबी रहने वाले कनया ने भी गोहार लगाई है परिवार भी लगातार से गोहार लगा रहा है कि किसी भी तरह सुरक्षित कनया को वापस लाए जा सके ऐसे में SDM भी कनया के परिवार से मिलने के लिए पहुंचे थे और SDM ने वाटसेप वीजियो के जरिये कॉल के जरिये व आने वाली 25 अगस को कनया को वापस भारत लाया जा सकता है मेरे बड़े भाई कनया लाग सारमा जो है वहाँ पर पिछले महने 16 जुलाई को काम मेकेनिकल फिटर के पद पे जो है काबूल में गए थे मेली इस्टिल प्लांट में काम कर रहे थे और अब दो-तीन दिनों से ऐसा अलत वहाँ हो गया है तालिबानियों द्वारा जो अटैक किया जा रहा है गोला वारुत का प्रियोग करते हुए जन्मान असको शती पूर्ती की जा रही है और आम पब्लिक को ज़ए ज्यादा नुकसान पहुंचाया जा रहा है जिसे वहां के लोग और हमारे भाई साहबी जितने भी लोग उनके साथ गया है रहे सहमे हुए है कई हमारे उपर भी है ये जो है गोला वारुत का प्रियोग ना किया जिसे हमारी भी छती हो जाए अच्छा यह बताइए हमें पड़े हुए है और हम लोग उसे परिवार से जब भी बात हो रही है यही आग्रा कर रहे है है और हमारे देश को प्रधान मंत्री बढोंडी जी यही है कि था कुष लूंको अफ़ परिवार में लाया जाए अपने देश और हमारे मुख मंत्री यादितनाथ योगी जी से मैं रिक्रश्छ करता हूं कि उनको सही सलाम हो पने देश को अपने देश को वापस लेकि यह कॉन लोग है और कहां के लोग है तो जैनगारी करने पर पता चरह कि काश्यमाबाद में गाउं मुबारक वहां के रहने वाले हैं सर्मा जी को वो काबुन में एक मेली स्टील कंपनी में काम करते हैं अब वो आना चाहते हैं इस सम्द में उनके छोटे भाई हैं Ajaj Sarma उन से मेरी बात हुई वो आर्पिय गॉरगपूर में कांस्टेविल के पत पर तैना था है उन्होंसे मेरी बात चीत हुई उन्होंने बताया कि परिष्वेलाद सर्मा जी अनके बड़े भाई हैं और हो काबल अपने बतन अपने हिंदुस्तान आजाए अलिकर जाते समय हर दोई पहुंचे प्रगतिश्वील समाजवादी पाठ्जी के मुख्या शेपाल संग्यातव ने कहा कि मुसल्मानों पर जहां शक हो वहां देश के लिए हानी है वहीं उन्होंने आगे कहा कि आज़ादी की लड़ाई को या कोई और अन्य परिस्तित्यां मुसल्मान हमेशा देश भक्त रहा है और उनकी देश भक्ती पर शंकान नहीं करनी चाहिए कि उनका सुछाब है सपायाने दल के साथ गडबंदन को लेकर शेपाल सिंग्यादब ने कहा कि दो साल पहले उन्होंने नारा दिया था कि गैर भाजपाई दल उनके साथ मिलकर काम करें तो उनकी प्रात्मिक्ता है इसलिए उनका आज भी यही कहना है कि उनकी प्रात्मिक्ता में समाजवादी पाटी ही है और शेहरों के नाम पदलने को लेकर शेपाल सिंग्यादब ने कहा कि इस सरकार ते को ही नया काम नहीं किया है जो निर्ने लिए गए हैं ना वो देश हित में हैं और ना जरनता के हि इसलिए हर तरह से प्रदेश और देश काफी पिछड़ चुका है क्योंकि देश और प्रदेश के सरकारे असफल हैं पताते हैं कि शिवपाल सिंग्यादव अलिगर्ट जा रहे थे और इसी दौरान संडीरा बॉर्डर से लेकर खरतोई तक उनका जगा जगा पर भवे स्व अजिए पर मुसल्मानों पर सक किया जाएगा तो उतनाई देश के लिए हानी है सक नहीं करना चाहिए आजारी की लड़ाई हो चाहे कोई परिस्तिती रही हो मुसल्मान हमेशा देश वाक्त रहा है तो मुसल्मान की देश वाक्ती पर संका निकी जाए कानपूर में बीजीपी विधायक अभीजीद सिंग सांगा ने एक बाद फिर से विवादित बयान दिया है दरजल सत्ता का नशा अभीजीद सिंग सांगा पर सर चड़ कर पोल रहा है बीजीपी विधायक अभीजीद सिंग सांगा ने एक बाद फिर भंकाओ बयान देते हु तो वारल हो रहा है अब इस पर सबसे बड़ा सवाज शाशन और प्रसाशन पर उठता है कि इस मामले पर क्यों चुप है आखिर प्रसाशन और अभी तक विधायक पर कोई भी एक्शन क्यों नहीं लिया गया है तो बताने कानपूर का ये मामला है जहां पर विधायक के सर पर सत्ता कनशा चड़ता हुआ नजर आ रहा है और ऐसे में विधायक अभीजीद सिंग सांगा ने भड़काओं बयान दिया है और कहा है कि किसी के भी माई के लाल मिदम वो तो ताजी को दफना कर दिखा है आपको बता दें कि अभीजीद सांगा कानपूर की बिचुर विधान सभा से बीजेपी के विधायक हैं और इस तरह से उनका बयान सामने आया है एक बाप फिर से भड़काओं भाशन उनका सामने आया है हालकि इससे पहले भी कई बार वो इसी तरह के बयान बाजी देते हुए नजर आये थे लेकिन ऐसे में धर्म निर्पेक्ष्ट के तहत ये बीजेपी विधायक ने विवादित बयान दिया है और एक धर्म को लेकर बीजेपी के विधायक के बोल जो है वो बिगड़ते हुए नजर आये हैं और साथ ही एक धर्म विशेश को लेकर ये बयान देना बेहदी शर्मनाख है और साथ ही आपको बता दें अब ये बीजेओ भी काफी वाइरल हो रहा है कानपुर से ज़ादा जानकारी के लिए आशीश अवस्य माई सा जुड़ जोके हैं आशीश क्या कुछ अपडेट है इस सरा से अभी जीद सिंग सांगा ने जो विवादित बयान दिया है अब तक क्यों कोई कारवाई नहीं की गई पहले भी चौचाओं में रहे हैं और इस बार भी साजीए को लेकर बयान दिया गया है उसको लेकर उन्हों सीज़े तोर पर चुनावती ही दिये कि साजीओं को दफना के दिखाएं अगर ये कहा जाए कि दोजार बाइस के चुनाव को लेकर इस बयान को दिखा जाए तो भी साहिद ये गलत नहीं होगा क्योंकि कानपुर में इस तरह की एक्टिविटीज जो हो लगातार बड़की हुई दिखाएं जी आशीश लेकिन जिस तरह से अभी जी सांगा ने ये बयान दिया है ये कितना क्योंकि देखे ऐसे में विधान सवा चुनाव भी आप पास आने वाले हैं और ऐसे में अगर किसी एक धर्म को लेकर ये बयान दिया जाए तो ये बेहदी शर्मनाक है क्योंकि अक्सर हम देखते हैं जैसे जैसे चुनाव नजदीक आते हैं तो धर्म और जाती का मुद्दा जो है वो सबसे ज़्यादा लाए जाता है सामने जी पिल्कुल देखिए जैसे चुनाओ नजदीक आएंगे वैसे वैसे इस तरह की बैयान बाजी इस तरह की एक्टिविटीज जो है वो सामने आती रहेंगी क्योंकि एक माहौल बनाने की तैयारी होती है एक जो धर्मने पेचता होता है उसको बातित करने की तैयारी होती है ये सारी तैयारियां मिला कर जो है जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो आंगे बखते हैं और इसली के सहत इस बयान को भी देखा जाना चाहिए क्योंकि जिस तरह से अब जी सिंग्साना ने काजियों को लेकर बयान दिया है वो कहीं ना कहीं अपने आप में एक धार्मिक भावन और बिदाय के सर्य का बयान देंगे तो पार्टी की तरफ से क्या कुछ अभी तक कहा गया है जो मंत्री उन्ते समद्ध में चल्टा करने की बात की गई लेकिं कोई भी क्या नेता या पारी का कोई भी मंत्री इस पुरे मामले कर बोलने को तयार नहीं बड़ा नाम है एक व बिल्कुल आशीश और वीडियो भी जिस तरह से वारल हो रहा है तो क्या प्रसाशन के कोई अधिकारी इस पर कुछ बोलें अभी तक क्या कारवाई की बात की गई है कि कब तक की जाएगी बिल्कुल देखिए सब्सादर के विधायक है अव्जी सिंग सांगा और इस बात को लेकर जब यहां पर दिला पसातन के लोगों से और यहां के पुलिस कमिसरे अती मरूर से बात की गई है तो वो इस पूरे मामले पर कुछ भी बोलने से बस्ते नजार आ रहा है यहांने साब पर पका आ जाए कि सब्सादर के विधायक के विरुद कोई ठोज कारवाई नहीं होने वाली है फिलान जी चलिया आशीश आपका बहुत बहुत शुक्रिया समाम जानकारी के लिए तो बता दे कानपूर का यह पूरा मामला है जहां पर बीजेपी के ही विधा विधायक का यह विवादित बयान सामने आया है और धर्म और जाती को लेकर उनोंने विवादिया है जिसके बाद बीजेपी के नेता भी इस पर बोलने से बच रही है हाला कि अब तक उनपा कोई एक्शन नहीं लिया गया है कोई भी किसी भी तरह की कारवाई नहीं की गई जानकाई ये भी मिल रही है कि अभी तक प्रसाशन की तरफ से भी इस पर चुपी ही साधी जा रही है और प्रसाशन भी इस पूरे मामले पर कुछ बोलने से बच रहा है हाला कि अभी जीद सिंग सांगा का ये वीडियो जो विवादित बयान उन्हें दिया था अब वो तेजी के साथ वारल हो रहा है और सबसे बड़ा सवाल इस पर साशन और प्रसाशन पर ही उठ रहा है क्योंकि अभी तक इस पूरे मामले पर विधायक पर कोई भी किसी भी तरह का एक्शन नहीं लिया गया है और पूरे मामले को लेकर कोई भी कारवाई नहीं की गई है सुल्तानपुर के कूरे भार इलाके में रहने वाले एक सीजो कमपनी के मालक की एक दस दिन पहले दिल्ली में संदिक परिस्तितियों में मौत हो गई थी वहीं परिजनों ने संपत्ति के लालश में उसकी पत्नी और पातना पर ही हत्या की आश्रंका जाहिर थी है और इसी के साथ ही शब को फ्रीजर में रखकर दोबारा पोस्ट मौडम कराए जाने की जुलादिकारी को शिकायती पत्र भी दिया है परिजन दस दिन से शब को फ्रीजर में रखकर नयाय की आस्त लगाए बैटे हैं और इसी संबन्द में थाना अध्यक्ष श्रीराम पांजे ने भी बताया कि मामला संग्यान में है और ऐसे में उच्रदिकारियों के निर्देश पर कारवाई की जाएगी परिजन दिल्ली में बच्चा रह रहा था इसका अपना कारवबार था और वहीं पर साजिस के तहत इसके पार्टनर वाइप और उसके सालियों सुसर मिलके उसके साथ बारजाज किया महमूदाबाद में सडक लगवाने को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया जिसके बाद दबंग प्रधान पती ने ही पिता पुत्र को गोली मार दिया और वहीं जैसे ही इसकी जुआनकारी पुलिस को मिली पुलिस तुरंद खटना इस्ताल पर पहुँची और पिता पुत्र को अस्पताल में भरती करा दिया जहां पर दोनों की खालत गमफीर बनी हुई है और ऐसे में बता दें ये पूरा विवाद सडक बनवाने को लेकर हुआ था जिसमें दबंग प्रधान पती ने पिता और पुत्र दोनों को गोली मार दिया जिसके बाद दोनों की खालत बेखत ही गमफीर पनी हुई है और दोनों को जिलास्पताल में भरती कराया हुआ है जहां पर दोनों का इलाज चल रहा है हर्याना खनन माफियाओं की तरफ से ISDP के नाप कम शुल्क और यूपी सरकार को देका लगातार अवैद खनन सारनपूर मंडल में लाकर बेचा जा रहा है जिसके चलते शराशन की तरफ से लखनाउ से सायूक निदेश्वक खनन के नेतुर्त में चे लोगों की टीम गठित की गई वहीं इस टीम को सारनपूर भी भेज दिया गया है जिसके बाद टीम ने सारनपूर के सरसावत हनाश्यत्र में हर्याना से यूपी में आ रही कई खनन की गाड़ियों को रोक कर च्रेकिंग की है और उसमें से आठ से ज्यादा गाड़ियों में आन्यमित्ता पाए जाने के बाद उन पर बड़ी कारवाई भी की गई है साथ ही बता दें कि सयूप निदेशक खनन डॉक्टर नवीन कुमार दास ने बताया कि अवैद खनन परिवहन को रोकने के लिए साश्चन से ही ये टीम कठित की गई है और जिले में जहां पर भी बॉडर के चेक पॉइंट्स हैं सभी जगा पर चेकिंग लगातार की जा रही है इस बुलेटिन में फिलाक लेतना ही आप देखते रहिए निउस वोल इंडिया